स्वागत है आप सभी का हमारी YouTube channel computer facts RBL में। हम आपको एक जो है पेपर की कटिंग है उसको हम बताना चाहते हैं, उसको आपको दिखाना चाहते हैं कि इसमें क्या चीज़ें दी हुई हैं। तो हम आप लोगों को अगर बताएँ तो आप लोगों सभी का UP triple S C UP triple S C का जो एग्ज़ाम लगा हुआ है, कौन सा एग्ज़ाम लगा हुआ है, ऑडिटर का जो एग्ज़ाम लगा हुआ है, उसमें जो टोटल जो पोस्टें थी वो आपकी 530 के आसपास पोस्टें थी, 530 ही पोस्टें थी उस पर। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे करना क्या है कि हमें ये देखना है कि जितने भी बच्चे बी बी कॉम और ओ लेवल के नहीं हैं, जो बी कॉम और ओ लेवल के स्टूडेंट्स नहीं हैं, उनके लिए जो है नोटिस है। अगर आपने फ़र्जी जो है डिग्री या डिप्लोमा को बनवाया है तो आपको एग्ज़ाम नहीं देना है, या आपका बी कॉम नहीं है फिर भी आपने UPSSSC AUDITOR का एग्ज़ाम आपने दे मतलब भर दिया है तो आप उसका एग्ज़ाम बिल्कुल ना दीजिएगा। क्योंकि इसमें देखिए हो क्या रहा है कि फ़र्जी डिप्लोमा का प्रमाण पत्र जो है प्रमाण पत्र लगा बन गया सहायक उप निरीक्षक, जिसको हम क्या बोलते हैं, एएसआई बन गया, ठीक, एएसआई बन गया है। और ये वैकेंसी आपकी आई थी, ये वैकेंसी आपकी आई थी 2020 की वैकेंसी थी और 2021 और ये अभी 2023 में इसकी क्या हुई है, ज्वाइनिंग हुई है। इसकी ज्वाइनिंग जो है 2023 में अभी हाल ही में इसकी ज्वाइनिंग हुई है। तो इसमें बच्चे क्या करते हैं कि उनको लगेगा कि हम जो है फ़र्जी पीजीडीसीए या कोई डिप्लोमा बना के बनवा के हम ज्वाइनिंग कर लेंगे, उसके बाद जब ज्वाइनिंग हो जाएगी तो हमारे पास हमारे लिए कुछ नहीं किया जाएगा। लेकिन जब आपकी ज्वाइनिंग हो जाती है तो जो आप आपको पता नहीं होता है, आप उस समय ट्रेनिंग पे होते हैं और आपके जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते हैं वो बाद में होते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या होता है कि पहले आपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया, उसमें आपने कहा कि मेरा तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो आसानी से हो गया है, लेकिन होता क्या है, असली जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है वो जॉब हो आपकी ज्वाइनिंग होने के बाद होती है। और ज्वाइनिंग होने के बाद आपकी जो होती है वो क्या होती है, आपके एक एक डॉक्यूमेंट्स पार्टिकुलर चेक किए जाते हैं। आपको इसमें कुछ पता भी नहीं चलेगा कि हमारे डॉक्यूमेंट्स कहाँ कहाँ चेक हो रहे हैं। तो आपके अगर फर्जी कोई भी डॉक्यूमेंट्स है तो वो सारा क्या हो जाएगा, चेक हो जाएगा और आपको आपके लिए आपको जॉब से भी निकाला जाएगा और उसके बाद आपको भविष्य में कोई भी जॉब भी नहीं मिलेगी। देखिए लखनऊ का आपका पेपर है और इसमें पूरा पढ़ सकते हैं। पूरा पढ़ने का मतलब है कि आपका सहायक उपनिरीक्षक लेखा का है, ये सभी बच्चे समझिएगा। लेखा का मतलब यहाँ पे बीकॉम इसने लगाया होगा और बीकॉम के साथ इन्होंने अगर इन्होंने बीकॉम किया होगा तो इन्होंने कोई डिग्री अलग से बनवाई होगी। तो यहाँ पे देखिए देखिएगा हो क्या रहा है।
हाँ देखिए अब यहाँ पे क्या रहा है, फर्जी परीक्षा में फर्जी शैक्षिक दस्तावेज यानी कि फर्जी डॉक्यूमेंट्स के जरिए एक अभ्यर्थी चयनित हो गया। ठीक, गोपनीय शिकायत पर, गोपनीय शिकायत पर जो है जांच हुई। देखिए इसमें क्या हुआ कि जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा और किसी ने भी क्या कर दिया, किसी ने भी आपत्ति जता दी, तब इसका खुलासा हुआ। भर्ती बोर्ड के भर्ती बोर्ड के डीएसपी जो है एहसान उल्लाह खान ने शुक्रवार को हुसैनगंज थाने में अभ्यर्थी पर एफआईआर दर्ज करा कराई और उसका चयन भी जो है उसका चयन भी हटा दिया गया है, उसको चयन से हटा दिया गया है। तो आपसे एक अपील है कि अगर आप UPSSSC AUDITOR का एग्ज़ाम दे रहे हैं और या देने जा रहे हैं, तो अगर आपके पास बीकॉम नहीं है या फिर आपके पास बीकॉम के साथ ओ लेवल नहीं है या आपके पास बीकॉम है और आप चाहते हैं कि हम एग्ज़ाम को देने के बाद ओ लेवल बनवा के सर्टिफिकेट लगवा देंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। आपके साथ भी यहाँ पे प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाएगी। तो यहाँ पे जितने भी बच्चे बीकॉम के हैं, जितने भी बच्चे बीकॉम के हैं और प्लस ओ लेवल के बच्चे हैं, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो आपके एग्ज़ाम में जो आपके कॉम्पिटिटिव बच्चे हैं, जो ओ लेवल और बीकॉम नहीं हैं, वो इस एग्ज़ाम पे बिल्कुल ना बैठें, ताकि आप लोगों का सिलेक्शन हो जाए। जो आप लोगों ने बहुत ही मेहनत से बीकॉम किया है और लीगल आपने बहुत ही मेहनत से आपने ओ लेवल क्लियर किया है। हो कभी कभार होता क्या है कि बच्चों को दो दो साल लग जाते हैं ओ लेवल के एग्ज़ाम को क्लियर करने में। पहले जैसे आपका क्या होता था, ओ लेवल में बच्चों सी होता था, सी लैंग्वेज होती थी, सी लैंग्वेज को क्लियर करने में आपके दो दो साल लग जाते थे और इसका मतलब है कि एक बार में ये आपका पेपर नहीं निकलता था। ये हम औसतन बच्चों की बात करते हैं, बाकी बच्चे तो एक ही पेपर जो है चारों पेपर एक ही बार में क्लियर कर लेते थे। लेकिन कुछ बच्चों के द्वारा हमारा हमारे द्वारा बताया गया है कि बच्चे बताते हैं कि सर हमारा दो बार में, दो अटैम्प्ट में हमारा सी निकला था, तीन अटैम्प्ट में हमारा सी निकला था, या फिर अदर कोई उनका एग्ज़ाम फंस जाता था। तो बच्चों अगर आपने ओ लेवल मेहनत से किया है और आपने बी कॉम मेहनत से किया है तो इस वीडियो को आप ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ताकि जो इसमें बी कॉम नहीं किए हुए हैं स्टूडेंट और जो ओ लेवल नहीं किए हुए हैं बच्चे, वो इसमें बिल्कुल ना बैठें। और जब वो नहीं बैठेंगे के तो आपका श्योर सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होता होना है। क्योंकि यहाँ पे अगर देखेंगे तो पैंसठ आपके पैंसठ सौ के आसपास बच्चे जो यहाँ पे क्वालिफाई हुए हैं और इन पैंसठ सौ में जो लीगल बच्चों की बात करें तो इसमें बहुत ही कम बच्चे हैं जो इसमें लीगल हैं। किसी के पास बीकॉम नहीं है, किसी के पास ओ लेवल नहीं है, लेकिन फिर भी उन्होंने जो है फॉर्म को अप्लाई किया गया है। फॉर्म को अप्लाई करने के बाद ये एग्ज़ाम में बैठेंगे। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि इसको देखने के बाद वो किसी दूसरे बच्चे की सीट को न कर पाएँ। हमारा कहने का मतलब है कि अगर आपने मेहनत से बीकॉम किया है, ओ लेवल किया है, तो आप इस एग्ज़ाम को अच्छे से तैयारी करके दीजिए और आपका सिलेक्शन श्योर है। Thank you for watching. मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।